हेलो स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में सॉल्व करने जा रहे हैं थर्मल प्रॉपर्टी ऑफ मैटर के NCERT न्यूमेरिकल्स। ओके, तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, the triple point of neon and carbon dioxide are 24.57 kelvin and 216.55 kelvin respectively. Express these temperatures on Celsius and Fahrenheit scales. तो हमें इसमें केल्विन में दे रखा है टेम्परेचर और हमें कन्वर्ट करना है सेल्सियस में और फ़ारेनहाइट में। तो पहले हम करते हैं सेल्सियस में, ठीक है। तो सेल्सियस में हमारा क्या आएगा, सेल्सियस की बात करते हैं तो सबसे पहले हम करते हैं सेल्सियस का हमारा केल्विन और सेल्सियस में रिलेशन होता है, C is equal to होता है हमारा K minus two seventy three point one five. तो यहाँ से हम बात कर लेते हैं पहले नियॉन की। तो नियॉन का कितना आएगा, नियॉन का अगर हम सी निकालें तो ये कितना आएगा, के हमारा कितना दे रखा है, के दे रखा है 24.57 माइनस 273.15। हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमारी वैल्यू क्या आएगी, माइनस में, माइनस में हमारी वैल्यू आ जाएगी 248.58 डिग्री सेल्सियस। और अब हम बात करते हैं हमारे CO2 की। तो CO2 के लिए हमारा ये कितना आएगा, CO2 के लिए भी हमारा C निकालेंगे डिग्री सेल्सियस में, तो ये कितना है 216.55 माइनस 273.15। ओके, जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये भी हमारी वैल्यू माइनस में आएगी और ये हमारी कितनी आएगी 96.60 डिग्री सेल्सियस। अब हम बात करते हैं हमारे फ़ारेनहाइट की। फ़ारेनहाइट स्केल में अब इसे हम कन्वर्ट करेंगे तो फ़ारेनहाइट का हमारा क्या रिलेशन होता है, F minus thirty two upon nine is equals to C upon five. तो यहाँ से हम F की वैल्यू अगर निकालें तो F हमारा क्या आ जाएगा, F is equals to nine upon five C plus thirty two. तो पहले हम किसकी बात कर लेते हैं, नियॉन की। तो नियॉन में हमारा कितना आ जाएगा, नियॉन के लिए हमारा F कितना आएगा डिग्री फ़ारेनहाइट, ये आएगा nine upon five minus two forty eight point five eight plus thirty two. जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू हमारी कितनी आएगी, minus four one five point four four degree Fahrenheit. अब हम बात कर लेते हैं हमारे सी ओ टू की। तो सी ओ टू, टू के लिए हमारा कितना आएगा इसकी value, nine upon five minus ये आया था हमारा nine six point six zero plus thirty two. जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो इसकी हमारी वैल्यू आ जाएगी minus six nine point eight eight degree Fahrenheit. Okay.